नमस्कार, मैं हूँ संजीव श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं 4 PM news network. Madhya Pradesh सरकार द्वारा लिए गए एक निर्णय की गूंज देश भर में हो रही है। निर्णय सकारात्मक है, लेकिन उस सकारात्मक निर्णय के बाद कई सारे सवाल खड़े हो गए और साथ-साथ जो सरकार के खजाने या सरकार के व्यवस्थाओं को लेकर पुराने पन्नों को खोल दिया गया है। मसला राज्य के मंत्रियों से जुड़ा हुआ है, जिसे लेकर मोहन यादव की सरकार ने फैसला लिया है और फैसला, जैसा मैंने कहा कि फैसला सकारात्मक है, अच्छा है, लेकिन यह फैसला यह भी कह रहा है कि सरकार को जो खुले हैं पन्ने या खोले गए हैं उन्हें भी झांक कर देखना चाहिए और झांक कर ना केवल देखे बल्कि कुछ ऐसा करे जिससे कि सचमुच मध्यप्रदेश की जनता की गाड़ी कमाई बच पाए और राजकीय खजाना जो बेहद बेहद संकट वाले हालातों में है उससे उसे कुछ थोड़ी बहुत मामूली सी राहत मिल जाए। हाँ, वो फैसला क्या लिया गया है वो आपको सुनाते हैं स्वयं मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव की जुबानी। सुनिए आप।
आज कैबिनेट की बैठक में कई सारे निर्णय लिए गए, जिन निर्णयों के माध्यम से हमारी अपने उत्तरदायित्व का भी निर्धारण होता है, साथ साथ प्रदेश की प्रगति के लिए दूरगामी दृष्टि से उन निर्णयों का बड़ा महत्व है। जैसे एक निर्णय हमने किया कि हमारे अपने सभी मंत्रीगण अपने अपने इनकम टैक्स की दृष्टि से स्वयं का व्यय करेंगे, वो शासन से कोई वित्तीय भार उसमें नहीं लेंगे। तो आयकर की दृष्टि से उन्नीस सौ बहत्तर का एक नियम था जिसमें विवरणी में मंत्रीगणों का या संसदीय सचिव तक का भी सारा व्यय राज्य सरकार के खाते में जाता था, उनके माध्यम से होता था। दूसरा हमने एक
ये मोहन यादव हैं जो बतला रहे थे कि मध्यप्रदेश में जो मंत्रिमंडल है उस मंत्रिमंडल के सदस्यों को मिलने वाले वेतन भत्ते, सुविधाएँ जो हैं, जो नगद भुगतान के तौर पे मिलती हैं और उस पर जो टैक्स लगता है वो लंबे वक्त से मध्यप्रदेश में सरकार ही उस टैक्स को अदा करती थी और उस टैक्स के अदा करने पर खजाने पर जो बोझ पड़ा करता था उसे अब ये जो मौजूदा सरकार है मध्यप्रदेश की वो निरंतर नहीं रखेगी। इसे लेकर जो गत दिवस यहाँ भोपाल में कैबिनेट की बैठक हुई थी, उस कैबिनेट की बैठक में इस पर मोहर लगी और मोहर लगते ही इस खबर की गूंज पूरे देश में होने लगी। देश में गूंज होना स्वाभाविक है कि किसी काबीना ने एक ऐसा निर्णय लिया है जो मंत्रियों के जो मिल रहा लाभ उसे कम कर रहा है। बेशक मैंने कहा भी कि फैसला सकारात्मक है, लेकिन सवाल जो खड़े हुए हैं, सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि जो सरकार ने फैसला लिया है, इस फैसले से सरकार को प्रति वर्ष पैंसठ सत्तर लाख रुपए साल की बचत होगी, यानी खजाने पर जो बोझ पड़ा करता था वो पैंसठ सत्तर लाख रुपए कम हो जाएगा। अच्छी बात है। बीते पांच सालों का आंकड़ा भी सामने आया कि बीते पांच सालों में मध्यप्रदेश की सरकार ने अपने जो काबीना मंत्री हैं, साथी हैं, सहयोगी हैं, कैबिनेट है, उनके सदस्यों पर जो पांच सालों में टैक्स भरा उसकी जो कुल लागत रही या जो व्यय आया वो था तीन दशमलव चौबीस करोड़ रुपए। क्या है ये तीन दशमलव चौबीस करोड़ रुपए मंत्रियों को लेकर? ऊंट के मुंह में जीरा भी कहा जा सकता है। अब हम बात करें, जो हम सवाल की बात कर रहे थे कि सवाल उठ रहे हैं, मध्यप्रदेश तिल तिल कर्ज में डूबा हुआ है। अभी आज की स्थिति में पौने चार लाख करोड़ का कर्ज मध्यप्रदेश की सरकार पर है। और ये जब 2003 में दिग्विजय सिंह ने सत्ता छोड़ी थी तब कुछ हजार करोड़ का कर्ज हुआ करता था, जो बढ़ते बढ़ते आज पौने चार लाख करोड़ हो गया है। राज्य का विकास हुआ है और भी काम हुए हैं। कर्ज जब सरकार लेती है, उसकी चादर पैर पसारने पसारने लायक होती तभी तो कर्ज मिलता है, तो ठीक है। लेकिन ये कर्ज कब तक मिलेगा, कब तक खजाना जो है बोझ को ढोएगा, सहेगा? सवाल यही है। पौने चार लाख करोड़ का जो कर्ज है बहुत शीघ्र ये चार लाख करोड़ में बदलने वाला है। जो अभी कर्ज लेने की जो सिलसिला है, कर्ज लेने का सिलसिला है, वो निरंतर जारी है और अब ये रुकने थमने वाला नहीं है। अब सरकार तो यही कहती है कि भाई बहुत सारे राज्य हैं, देश है, देश में भी कर्ज है, राज्यों में भी कर्जा है, ठीक है कर्जा है, लेकिन रास्ते निकालने होंगे। रास्ते जब आप इस सवा तीन करोड़ रुपए की बचत पांच सालों में करने पर जब पीठ थपथपा रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे खर्चे हैं, अय्याशियां भी कह सकते हैं, थोड़ा क्लिष्ट शब्द है या चुभने वाला वर्ड है कि मंत्रीगण बेतहाशा जो फिजूल खर्ची है करते हैं, उस पर कभी ध्यान हम नहीं देखते कि किसी का गया हो। हमें याद है कि जब दिग्विजय सिंह की सरकार थी तो एक दौर में जब वहां वित्त मंत्री थे कर्नल अजय नारायण मुशरान, और हालत बड़ी खराब थी, खस्ता थी। उस दौर में तो इतनी बुरी स्थिति थी, कर्ज नहीं मिलता था, वेतन बांटने के लाले पड़ गए थे। वैसी स्थिति तो नहीं बनी है बीते कई वर्षों से जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। लेकिन उन्होंने एक मितव्ययिता का ड्राइव चलाया था, दौर चलाया था, बहुत सारे खर्चों में कटौती करना, फिजूल खर्ची ना करना, तमाम हुए थे। हम फिर कहेंगे कि चूंकि सरकार की अपनी क्षमता है इसलिए उसे कर्ज मिल रहा है, कर्ज ले रहा है, वो उसे आगे बढ़ रहा है, तमाम हो रहा है। लेकिन अगर हम बात करें तो जो मोहन यादव जी हैं मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री, उन्हें बहुत सारे सवालों पर सोचना पड़ेगा। जो मंत्री हैं, कई कई विभाग उनके पास होते हैं, उनको भारी भरकम वेतन भत्ते मिलते हैं, ऐसा ठीक है उनके पास है, यदि आप राजनीति में आए तो राजनीति में सोच के ही शख्स आते हैं और आज तो हम जब इनकी दौलत देखते हैं, अब तो बहुत लंबे वक्त से आपको हलफनामा देना होता है कि आपकी क्या दौलत, आप जब विधायक बनने जा रहे हैं, सांसद बनने जा रहे हैं, क्या स्थिति है, और जब आप एक टर्म पूरा करते हैं दूसरे टर्म में किस तरीके से संपत्ति बढ़ती है, वो भी सब होता है। और सब मैक्सिमम जो मध्य प्रदेश में मंत्रीगण है और देश में भी करीब करीब यही हालत है, चाहे वो राज्यों की सरकारें हों या केंद्र की सरकार हो, सबसे एक आम जो निकल कर आता है मंत्रियों को लेकर, उसमें ये होता है कि वे कृषक हैं, उनका जो व्यवसाय है वो अधिकांशतः बड़े पैमाने पर, खूब आप देखिएगा दर्शकों, आपको मिल जाएंगे आंकड़े की अगर मध्य प्रदेश में जैसे जो संख्या बल है 230 का संख्या बल है विधानसभा में नंबर, और उसके अनुसार 15% अधिकतम मंत्री बना सकते हैं, तो 35 के लगभग मंत्री होते हैं मुख्यमंत्री समेत, और आप 35 के 35 लंबे वर्ष वक्त से उठा लीजिए आप हर टर्म में, चाहे वो दिग्विजय सिंह का राज हो, उसके पहले भी हो, या शिवराज सिंह चौहान, उसके शिवराज जी के पहले मध्य प्रदेश में उमा भारती की अगुवाई में दिग्विजय सिंह सरकार रिप्लेस हुई थी, बाबूलाल गौर बने थे, और जब जब जिन जिन के कैबिनेट रहे उन कैबिनेट में अधिकांश संख्या जो मंत्रियों की होती है उसमें उनका मुख्य व्यवसाय कृषि होता है, और भी धंधे होते हैं लेकिन कृषि वाले ज्यादातर लोग हैं। अब कृषक जो है वो जब जब तक किसान रहता है तब तक एक अलग उसका दौर जीने का रहता है, और मंत्री होते ही उसका जीने का अंदाज बदल जाता है। अगर आपके पास एक से ज्यादा विभाग हैं तो हर विभाग के वाहन आपके बंगले पर खड़े नजर आएंगे। आप जिस जिले, जिस नगर, जिस गांव से आते हैं वहां आप देख लीजिए उनका वो जो जीने का अंदाज जो बदलता है, उनके स्टाफ और लगभग तमाम तमाम इतनी इतनी सारी चीजें होती हैं कि सरकार चाहे तो इस पे अंकुश लगा सकती है। ठीक है, मंत्री को बहुत व्यस्तताएं होती हैं, काम होते हैं, लेकिन वो आदर्श ना पेश करता है मंत्री, ना करते हैं मुख्यमंत्री, ना करती है सरकार। जिसको जैसा अवसर मिलता है, कहते हैं ना प्रधानमंत्री तो बार बार कहते हैं आपदा में अवसर, तो वो तो आपदा हो या साधारण दौर हो, सब में वो अवसर को तलाश कर रास्ते निकल आते हैं और क्या कुछ करता है। और ऐसे लंबी फहरिस्त है। आप जब हम सरकारी बंगला मिलता है, बहुत खबरें हमने की हैं, बहुत स्टोरीज हुई हैं जिसमें निकल कर आता है कि एक मंत्री जो पिछला है वो जब छोड़ के जाता है और वो नया मंत्री आता है तो वो अपने हिसाब से उन सरकारी बंगलों की कायाकल्प कराता है। राज्य की जनता की गाड़ी कमाई वो इस कदर लुटाई जाती है, आप आंकड़े सुनेंगे तो चौंक जाएंगे।
कई कई करोड़ रुपए, और एक साल में कई कई बार हो जाता है। सीमाएँ उसकी बंधी हुई हैं, लेकिन बावजूद इसके रास्ते निकलते रहते हैं और करता रहता है, कोई उसका ऑडिट नहीं। तनख्वाहें देखिए तो दो लाख रुपए, पौने दो लाख रुपए, सवा दो लाख रुपए, ये सिर्फ तनख्वाहें हैं। बाकी सुविधाएँ अलग हैं कि आपको अनलिमिटेड यात्राएँ हैं राज्य में, आप अनलिमिटेड आपको वाहन की सुविधा है। मतलब वैसे तो है, कागजों पर तो कुछ आ, मिलता है, लेकिन आप रास्ते जो मैंने कहा ना कि अलग अलग महकमे हैं आपके पास, तो उतनी वाहन कोई आदर्श पेश नहीं कर सकता। हमने करता, हमने ऐसा दौर भी देखा है एक वक्त में, ऐसे भी मंत्री देखे हैं जो सुबह अपने जब दफ्तर जाया करते तो वाहन बुलाते थे। और ये बहुत लंबी बात नहीं है, अभी कुछ ही सालों पहले की बात है, हम जब जर्नलिज्म में आए थे हमने खबरें छापी हैं ऐसे मंत्रियों की, गिने चुनी है, टिप्स पे रहे कि वे सुबह जाते थे तो अपनी वाहन बुलाया, शाम को आए वाहन छोड़ दिया, जो नौकर चाकर हैं या जो उनको मिले हुए अमले उनको छोड़ दिया करते थे। हमने ऐसे भी मंत्री देखे हैं, हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि जो अपने काम हमने सब्जी लाते भी मंत्री को देखा है और गेहूँ पिसाते भी देखा है। वो ठीक है, बिरला आदमी था। तब मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक राज्य था। मैंने कहा बहुत लंबी बात नहीं है, 2000 में मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ अलग हुआ है, उसके ठीक पहले की बात है। क्योंकि कहूँगा तो लोगों को लगेगा नाम लेना या किसी दल विशेष के बारे में बात करेंगे तो लगेगा कि हम कोई प्रीजुडियस होकर बात करें, लेकिन ऐसा नहीं है। और अगर हम और बातें देखें तो ऐश्वर्य में कोई कमी नहीं है, अनाप शनाप खर्चे होते हैं और उसकी लंबी फहरिस्त है। अब यदि मोहन यादव जी जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, जो सवा तीन करोड़ रुपए पांच सालों के टैक्स के बचाकर बड़ी एक खुशी जाहिर कर रहे हैं, वही मुख्यमंत्री मोहन यादव जी एक जेट प्लेन खरीदने जा रहे हैं। जेट प्लेन की कॉस्ट है ढाई सौ करोड़ रुपए, पौने चार लाख करोड़ का अभी कर्जा है जो चार लाख करोड़ में तब्दील होने वाला है। क्या जरूरत है ढाई सौ करोड़ का प्लेन खरीदने के लिए? लेकिन सारा कुछ हो गया, बहुत मामूली सी औपचारिकता औपचारिकताएं बची हुई और ढाई सौ करोड़ के जहाज पर तीस परसेंट टैक्स भी देना है, जोड़ लीजिए आप। इसके साथ साथ 125 करोड़ रुपए का एक हेलीकॉप्टर भी ऑर्डर होने वाला है, यानी पौने चार सौ करोड़ रुपए एक झटके में खर्च हो जाने वाले हैं। जहाज का सौदा हो चुका है, आना शेष है, औपचारिकता शेष है। यदि चुनाव नहीं होते तो अब तक तो माननीय मुख्यमंत्री जी का वो जेट प्लेन जो मध्य प्रदेश जब से गठित हुआ है, गठित होने के बाद पहली बार आ रहा है जेट प्लेन। हवाई पट्टियां नहीं है मध्य प्रदेश में ऐसी जिसपे जेट प्लेन उतर पाए। बहुत सारे जगह ऐसे हैं जहां हेलीकॉप्टर उतारने में भी पसीने आते हैं पायलट्स को, बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं और क्या कुछ अनाप शनाप खर्च होता है सरकारी वाहनों पर, और ऐसे ऐसे लंबी फहरिस्त है। मैंने तो सिर्फ ये खबर इसलिए बनाई है कि चूंकि आप सवा तीन करोड़ रुपए पाँच साल में बचाकर पीठ थपथपा रहे हैं अपने हाथों अपनी, तो ये भी इस और भी देखिए कि क्या कुछ हालात हैं। प्रत्येक नागरिक जो मध्य प्रदेश का है, पचास हजार रुपए कर्ज हर नागरिक पे है। अब आप विधायक, सांसद यदि पूर्व हो गए हैं तो आप वो भी पेंशन लेते हैं, विधायक की भी पेंशन लेते हैं, सांसद रहे हैं तो यदि एक विधायक है तो उसे पेंशन मिलती है और कई बार का विधायक है तो उसमें जुड़ के मिलता है, मोटी रकम है वो भी। और आप सांसद हैं तो सांसद की पेंशन आप, और उसके साथ साथ और दिलचस्प है कि यदि आपने कभी सरकारी नौकरी की हो और सरकारी नौकरी करने के बाद आपने सरकारी नौकरी छोड़कर राजनीति में आ गए तो आप वो जो इस्तीफा देने के बाद वहाँ जो पेंशन बन रही है वो भी लीजिए, यहाँ की भी लीजिए। क्या है ये, क्यों है ये, क्यों नहीं होता विचार? मुख्यमंत्री जी का स्वेच्छा अनुदान सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का है और कोई ऑडिट नहीं है, किसे आप दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, कोई आपकी अकाउंटेबिलिटी नहीं है, आँख मूंदिए दे दीजिए। तो जो प्रदेश है, जो सरकार है, वो भले ही कुछ करे, लेकिन कैसे प्रदेश तरक्की करेगा, कैसे खजाना पटरी पर आएगा। मैंने बहुत बहुत छोटी छोटी बानगी है, तो बहुत ये पीनट्स कही है, ऐसे लंबी फहरिस्त है जो मंत्रियों, सांसदों, विधायकों, पूर्व विधायक, पूर्व सांसद, पूर्व मंत्रियों पर खर्चे होते हैं। मध्य प्रदेश के जो पूर्व मुख्यमंत्रीगण हैं उन्हें लेकर एक मध्य प्रदेश की विधानसभा में विधेयक आ चुका है कि जो पूर्व मुख्यमंत्री हो गए उन्हें भी मुख्यमंत्री जो है उन्हीं के समान सुविधाएँ मिलेंगी, उन्हीं के समान जो उनका जीने का अंदाज है उसकी सारे जो जरूरी व्यवस्थाएँ हैं वो खजाने से, सरकारी खजाने, राज्य के खजाने से होंगी। तो आदर्श पेश करिए हुजूर। आप लोग देखते हैं हम संपत्तियों की जो मैं बात कर रहा था, हजारों हजारों करोड़ों की संपत्तियाँ भी लोगों ने अपनी घोषित की हैं देश में, और मध्य प्रदेश भी इससे अछूता नहीं। कई ऐसे हैं, चाहे वो सांसद हो, विधायक हो, कई कई सौ करोड़ रुपए की संपत्ति है उनके पास। और अब करोड़पति होना तो बहुत साधारण सी बात हो गई है। बहुत बिरले गिने चुने टिप्स पर कोई विधायक या सांसद होंगे, जनप्रतिनिधि होंगे, जहाँ पर आपको ये आवश्यक है कि अपना हलफनामा प्रस्तुत करिए कि आपके पास क्या कुछ है। मध्य प्रदेश में संपत्ति का ब्यौरा प्रस्तुत करना आवश्यक किया गया था, लेकिन बरसों बरस से जो विधानसभा के पटल पर मंत्रियों, विधायकों ने कभी उसको निरंतर रखने का जो एक सिलसिला था उसको नहीं किया है। वो तो मजबूरी ये होती है कि जब चुनाव आता है तो आपको अपनी एक ज़िम्मेदारी का निर्वहन करना होता है, और ज़िम्मेदारी ऐसी नहीं कीजिएगा और कुछ गड़बड़ हो गई तो आप फिर चुनाव लड़ने से वंचित हो जाएँगे, या अगर लड़कर जीत गए तो आगे आपको कानूनी पेचीदगियों में उलझना पड़ेगा। तो जो पूरी की पूरी स्थिति है, पूरी की पूरी व्यवस्थाएँ हैं, वो विचारणीय है, विचार करने योग्य है। और ये विचार कौन करेगा? विचार सरकार को करना होगा, विचार जो सत्ता का मुखिया है उसे करना होगा, अंकुश लगाना है, वास्तव में नकेल कसना है, वास्तव में राज्य की जनता को राहत देना है। तो फिजूल खर्ची रोकनी होगी। ये जो बेदर्दी से माले मुफ्त दिले बेरहम जो होता है, और अब तो फ्री बीज ने भी तो राज्य की जो हालात हैं, जो राज्य की स्थितियाँ हैं, उसको खराब सबसे ज्यादा फ्री बीज ने किया है, यानी कि रेवड़ियाँ बांटने ने कि आप इस योजना के तहत नगद भुगतान, उस योजना के तहत नगद भुगतान, पांच किलो अनाज फ्री, आपको पांच लाख तक बीमा, वो जो स्वास्थ्य की सुविधा फ्री, पता नहीं क्या क्या फ्री है। जो मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री साहब थे shivrajsinghchouhan, लोकप्रिय मुख्यमंत्रियों में शुमार हुए, वे तो ये कर गए थे कि साठ प्रतिशत नंबर लाइए ट्वेल्थ क्लास में और लैपटॉप ले जाइए, लैपटॉप पच्चीस हजार रुपए उसके एवज में मिलते हैं, नगद जाता है। अब सोचिए कि कहाँ एक स्कॉलर बच्चा, आप साठ प्रतिशत तो एक बहुत आम सी बात हो गई है, बीस बीस लाख बच्चे, दस दस लाख बच्चे बैठते हैं परीक्षाओं में, उनको आपको देना है। अभी इस बार तो संकट खड़ा हुआ है, मोहन यादव जी संकट में है, वहां उनको संकट नजर आ रहा है, इस बार वो लैपटॉप बांटना पसीने आए हुए हैं। ऐसे बहुत बहुत सारे खर्च हैं जिन पर कहीं ना कहीं सोच होना चाहिए। आप पार्टी के खजाने से बांटिए हुजूर, राज्य की जनता को बख्शिए उसकी जो गाड़ी कमाई है। टैक्स कौन देता है? मध्यम वर्ग का देता है, उसके तो तनख्वाह में से बिल्कुल काट लिया जाता है टैक्स, और आप टैक्स की ही पे तो अपनी पीठ थपथपा रहे हैं कि हम खुद देंगे टैक्स। तो आप टैक्स दीजिएगा, कर लीजिएगा। और एक और आया है अभी दिलचस्प बात, मध्य प्रदेश के जो पूर्व विधायकगण, उन्हें जो पेंशन मिलती है वो बीस हजार रुपए पेंशन है, पंद्रह हजार रुपए भत्ता है। राज्य में आपको यदि, अ, कहीं घूमना है तो वो अनलिमिटेड है, राज्य के बाहर भी सुविधा है। यदि आप मध्य प्रदेश भवन दिल्ली में जाकर रुकना चाहते हैं तो तीस दिन साल में आपको फ्री है, रुकिए, खाइए, पीजिए, सब कुछ फ्री है। और यदि मध्य प्रदेश में आप भोपाल आते हैं तो आपको विधायक विश्राम गृह फ्री है। ठीक है, आप सब कुछ कीजिए, लेकिन कम से कम कुछ आदर्श तो पेश कीजिए। और वो इसके बाद, जैसे मैंने बताया कि पूर्व विधायक, यदि आप छह बार के विधायक हैं और पूरे पांच साल विधायक रहे हैं आप, तो आपको एक पूरी की पूरी पेंशन मिलेगी और प्रत्येक साल में आठ सौ रुपए जोड़ते जाइए। यदि आप बीस साल से विधायक हैं या आप बीस साल विधायक रहे हैं तो आपको आठ सौ इंटू बीस साल सोलह हजार रुपए और जोड़ दीजिए, क्या है। और फिर आपको कुटुंब पेंशन, मतलब ऐसी लंबी लंबी फहरिस्त। और ठीक है कि आप और एक दिन विधायक रह जाएं तो आपको पेंशन, क्या है ये। फिर आपके, आप नहीं रहे, यदि दुर्भाग्यवश आपकी मृत्यु हो जाए, देहावसान हो जाए, तो आपके परिवार कुटुंब पेंशन, आधी पेंशन आपके कुटुंब को मिलेगी। और फिर ये सब तो ठीक है, मेरा तो वही कहना है कि शख्स एक, पेंशन कई, चाहे सरकारी अधिकारी कर्मचारी रहे हो तो वहां की पेंशन लीजिए, विधायक रहे तो वहां की पेंशन लीजिए, यदि आप सांसद रहे तो वहां की पेंशन लीजिए। और फिर उसके ऊपर तुर्रा या रोना ये कि ये तो कम है, महंगाई बढ़ गई है। आम जनता के लिए महंगाई नहीं है। अभी जो मध्य प्रदेश में कल कैबिनेट में, कैबिनेट ने फैसला लिया कि हम जो है टैक्स नहीं भरेगी सरकार, टैक्स भरना होगा मंत्रियों को। और इधर पूर्व विधायक गणों का एक जो प्रतिनिधि मंडल है, नेताजी हैं, वो दल बल के साथ पहुँच गए स्पीकर मध्य प्रदेश विधानसभा के। उन्होंने मांग कर ली कि पेंशन बहुत कम है, कम से कम पचहत्तर हजार रुपए महीना करिए पेंशन, भत्ते जो उनको मिल रहे हैं पचहत्तर हजार रुपए महीना, पैंतीस मिलता है, बीस हजार पेंशन, पंद्रह हजार रुपए हेल्थ के लिए, दवा या और जो आपकी कठिनाई है स्वास्थ्य उसके लिए, उस पैंतीस को पचहत्तर कराना चाहते हैं। अनलिमिटेड जो आपको मध्य प्रदेश में घूमना फिरना है वो वैसे ही वैसा चाहते हैं, और भी सुविधाएँ चाहते हैं। तो कुल मिलाकर गाड़ी पटरी पर तब लौटेगी जब आप आदर्श सचमुच पेश करेंगे। मध्य प्रदेश में 800 पूर्व विधायक हैं, 800 पूर्व विधायकों का खर्चा जोड़ लीजिए, कितना बड़ा खर्चा मध्य प्रदेश की सरकार करती है। और हम ये कहते हैं फिजूल खर्ची ना केवल ये जो जनप्रतिनिधिगण है वहाँ जहाँ फिजूल खर्ची आपको लगती है बंद करिए, रोकिए फ्रीबीज, तभी बात बनेगी। वरना आप ये जो दिखावा कीजिएगा, आप उंगली कटाकर शहीद होने का प्रयास कीजिएगा तो बात बनेगी नहीं। मोहन सर, माननीय मुख्यमंत्री जी, सचमुच में यदि राहत देना है तो ऐसे बड़े खर्चे, जैसे अब आप जेट भी खरीद रहे हैं, जहाज, जेट प्लेन, और साथ साथ आप हेलीकॉप्टर भी खरीद रहे हैं, जरूरी है। तो इसमें देखिए क्या कुछ कम हो सकता है, कुछ बीच का रास्ता निकल सकता है। अब खैर आपने जेट प्लेन तो खरीद ही लिया है, वो आने वाला है, डिलीवर्ड हो जाएगा एक आध महीने में, दो महीने में, चार महीने में, क्योंकि प्रक्रिया थी वो पूरी हो गई, उसमें तो रुकेगा नहीं। लेकिन आगे हेलीकॉप्टर के जो आप टेंडर करने जा रहे हैं उस पर ही पुनर्विचार कर लीजिए, देखिए तो और जाएगा संदेश कि हाँ मुख्यमंत्री जी ने कुछ थोड़ा सा अपनी सुविधाओं पर अंकुश लगाकर कुछ आदर्श पेश किया। और इसके बाद आप ज्यादा सख्ती से, ज्यादा ताकत से अपने मातहत और राज्य की जनता को जो नकेल कसना है, जहाँ जो फिजूल खर्ची उसे रोकना है, उसमें ज्यादा तरीके से सफल हो पाएँगे। इस वीडियो में इतना ही। हम फिर किसी नए विषय, किसी नए वीडियो के साथ आपके समक्ष उपस्थित होंगे। हमारा अनुरोध कि हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और यदि ज्वाइन का बटन नहीं दबाए तो ज्वाइन का बटन भी दबाइए। साथ साथ हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों से शेयर कीजिए और वीडियो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर कीजिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। प्यार बनाए रखिए और देखते रहिए 4PM news network. धन्यवाद, नमस्कार।